नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths world पर। दोस्तों, आज हम लोग Lucent samanya vigyan का लेक्चर नंबर चौदह देखने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर तेरह तक नहीं देखा है तो जाकर के आप लोग playlist में देख सकते हैं, वहां पर आपको सारे लेक्चर सीरियल वाइज में मिल जाएंगे। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं बल आघूर्ण यानी torque के बारे में। ठीक है, और दोस्तों अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आता है, अगर आपसे आपको इस वीडियो से लाभ मिलता है तो आप लोग ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ठीक है, तो चलते हैं, देखते हैं आज का सेशन। दोस्तों हम लोग देखेंगे बल आघूर्ण यानी बल आघूर्ण क्या है, यह कैसे काम करता है और बहुत सारे इसके बारे में देखेंगे कि क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। ठीक है, तो बल आघूर्ण को इंग्लिश में बोलते हैं moment of Force. बल आघूर्ण को इंग्लिश में बोलते हैं moment of Force और इसी को बोलते हैं torque. ठीक है दोस्तों, इसी का दूसरा नाम क्या है, torque है। तो देखते हैं इसमें क्या कह रहा है कि बल द्वारा बल द्वारा एक पिंड को एक अक्ष के परितः घुमाने की प्रवृत्ति को ही क्या कहते हैं, बल आघूर्ण कहते हैं। ठीक है, कोई अक्ष है, ये कोई एक्सिस है, ठीक है, इसके परितः कोई भी यहाँ पर वस्तु रखा हुआ है, इस पर बल लगाएंगे तो इसके परितः जो घूम घूमेगा यह वस्तु, तो हम लोग जो यहाँ पर ये बल लगा रहे हैं इसको क्या बोलते हैं, बल आघूर्ण, torque. ठीक है दोस्तों, और आपको पता होना चाहिए कि torque जो होता है, torque यानी बल आघूर्ण, उसको हम लोग ये इंडिकेशन यानी टाउ, इसको क्या बोलते हैं, टाउ। टाउ से हम लोग टाउ, इसको बोलते हैं टाउ। तो टाउ से हम लोग बल आघूर्ण को डिनोट करते हैं। ठीक है, तो क्या कह रहा है कि बल द्वारा एक पिंड को एक अक्ष के चारों ओर यानी परितः घुमाने की प्रवृत्ति, यानी उसकी जो घुमाने की प्रवृत्ति है, टेंडेंसी है, उसी को क्या बोलते हैं, बल आघूर्ण कहते हैं। किसी अक्ष के परितः एक बल का बल आघूर्ण उस बल के परि, परिमाण तथा अक्ष के बल की त्रिज्या रेखा क्रिया रेखा के बीच की लंबवत दूरी के गुणनफल के बराबर होती है। ठीक है, मान लीजिए दोस्तों कोई अक्ष है ये, ठीक है, ये कोई अक्ष है और वस्तु कहाँ पर है, यहाँ पर है, ये वस्तु है, और इस पर बल लगाने पर क्या होता है, इस पर बल लगाने पर ये वस्तु जो है सो इस अक्ष के परितः घूमती है। ठीक है, इस अक्ष के परितः क्या होता है कि घूमती है। तो बल लगा रहे हैं यहाँ पे, ये बल लगा रहे हैं और दोनों के बीच की दूरी अगर r है तो यहाँ पर बल आघूर्ण टाउ बराबर हो जाएगा F गुना R। यहाँ पे यही कह रहा है कि किसी अक्ष के परितः एक बल का बल आघूर्ण जो होता है उस बल के परिमाण यानी बल का जो परिमाण F है वो तथा अक्ष के बल की क्रिया रेखा के बीच की लंबवत दूरी के गुणनफल को क्या कहते हैं? बल आघूर्ण कहते हैं। यानी बल आघूर्ण बराबर जो हो गया वो हो गया बल गुने बलों, बल गुने अक्ष और अक्ष के और बल के बीच की लंबवत दूरी। ठीक है दोस्तों, अर्थात बल आघूर्ण बराबर जो होता है बल गुना बल बाहु, बल गुना बल बाहु, यानी बल बाहु मतलब होता है कि अक्ष से लेकर के बल के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? बल बाहु। ठीक है, यानी फोर्स बराबर होता है moment of Force बराबर जो होता है फोर्स गुना फोर्स आर्म। समझ में आया दोस्तों? इसको मैं बहुत ही अच्छे तरीके से उदाहरण से समझाने वाला हूं। ठीक है, अब कह रहा है कि बल को अक्ष से अधिक दूरी पर लगाया जाए तो उसका बल आघूर्ण अधिक होगा। क्या कह रहा है कि यदि बल को अक्ष से अधिक दूरी पर लगाया जाए तो उसका बल आघूर्ण अधिक होगा। कैसे अधिक होगा? यहाँ पर टाउ क्या है? बल आघूर्ण है। बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुना बल गुना बल और अक्ष के बीच की दूरी। ठीक है दोस्तों, अगर यह दूरी ज्यादा हो जाए, बल कहीं यहाँ पर हो जाए तो यहाँ पर आर का वैल्यू बढ़ जाएगा। ठीक है, आर का वैल्यू क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर टाउ का वैल्यू भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। यही कह रहा है कि बल को अक्ष से अधिक दूरी पर लगाया जाए तो उसका बल आघूर्ण क्या होगा? अधिक होगा। बल आघूर्ण एक सदिश राशि है। तो दोस्तों मैंने आपको शुरू के क्लास में बताया था कि अगर सदिश राशि को अदिश से गुना किया जाए, सदिश राशि को अदिश से गुना किया जाए तो क्या प्राप्त होता है? सदिश प्राप्त होता है। तो यहाँ पर हमको पता था कि बल क्या है, बल एक सदिश राशि है और उसको अगर दूरी आर जो है उस अदिश से गुना किया जाए तो सदिश प्राप्त होगा, यानी टाउ यानी बल आघूर्ण जो है सो हमको क्या प्राप्त होगा? सदिश प्राप्त होगा। इसका जो एस आई मात्रक है क्या होगा? इसका एसआई मात्रक जो होगा, बल का न्यूटन होता है और दूरी का मीटर होता है, तो इसका एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? Newton metre. बल आघूर्ण को एक उदाहरण से समझा जा सकता है। अब हम लोग इसको बहुत ही अच्छे उदाहरण से समझने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, और आपको ये जो एसआई मात्रक, सदिश अदिश, इससे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम में आएंगे कि बल आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या है। दोस्तों आपको अगर पता है कि टाउ बराबर होता है एफ गुना आर, जहां पर आर क्या है? दूरी है और एफ है बल, तो टाउ का मात्रक अगर पूछता है, बल आघूर्ण का मात्रक पूछता है तो एफ का मात्रक न्यूटन और दूरी का मात्रक मीटर, यानी बल आघूर्ण का ऐसा मात्रक न्यूटन मीटर आपको आसानी से याद हो जाए हो गया होगा। और बल आघूर्ण को अब एक उदाहरण से समझते हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम लोग एक एग्जाम्पल समझते हैं इसको कि बल आघूर्ण आखिर होता क्या है। ठीक है, जिससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर हो जाएगा। तो इसमें कह रहा है कि माना कि मान लेते हैं कि ए बी सी डी एक दरवाजा है, मान लेते हैं कि ए जो है ए बी सी और डी एक दरवाजा है। दरवाजा तो पता है दोस्तों कैसा होता है, ए बी सी डी एक दरवाजा है।
जिसके एक्स और वाई स्थान पर कब्जा लगाया हुआ है, ठीक है। एक एक्स यहाँ पर है और वाई यहाँ पर है, तो दोनों जगह पर क्या है, कब्जा लगाया हुआ है, यानी यहाँ ये दोनों जगह पर क्या है, ये दीवार से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे कह रहा है दरवाजे पर एक बल पी बिंदु पर लगाया जा रहा है। अब जैसे दरवाजा को अगर खोलना है, दरवाजा भी लगा हुआ है, ठीक है, दरवाजा को खोलना है और दरवाजा अगर अंदर तरफ खुलता है तो एक बल हम लोग पी पर लगाते हैं, एक बल पी पर अंदर तरफ धक्का देकर लगा रहे हैं। एक क्या कर रहा है, एक बल पी बिंदु पर लगाते हैं जो एक्स वाई रेखा से डी दूरी पर है, जो कि जो कि दीवार यानी ये जो ये जो लाइन है इससे ये डी दूरी पर है, ठीक है। ये दूरी कितना है, डी है, इसलिए उस दूरी पर जो बल लगा रहे हैं, तो दोस्तों आपको मैंने बताया अभी कि बल आघूर्ण जो होता है सो किसी वस्तु पर, किसी वस्तु को एक अक्ष के परितः घुमाने की प्रवृत्ति रखता है। यानी अगर इस पी बिंदु पर अगर हम लोग बल लगाते हैं तो यह ये जो अक्ष है एक्स वाई इसके परितः घुमाने की प्रवृत्ति रखता है, ठीक है। यानी अगर इस बल को डी दूरी पर लगाते हैं तो बल आघूर्ण क्या हो जाएगा, अगर इसको टाउ वन मानते हैं तो टाउ वन बराबर हो जाएगा एफ गुना डी, ठीक है। अगर डी दूरी पर एफ बल लगाते हैं तो बल आघूर्ण जो हो जाएगा वो हो जाएगा एफ गुना डी, किसके लिए, ये डी दूरी के लिए यानी पी बिंदु के लिए। अब आगे क्या कह रहा है, यदि हम बल को पी के बदले अब क्यू पर लगाएं, अब जो पहले पी पर लगा रहे थे लेकिन अब क्या कर रहे हैं कि इस बिंदु पर हम लोग क्यू बिंदु पर इसको बल को लगा रहे हैं, और ये क्यू बिंदु जो है तो अक्ष, अक्ष से डी डैश दूरी पर है, डी डैश दूरी पर है। तो अब कितना हो जाएगा, बल आघूर्ण का जो मान हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, टाउ अगर टू मानते हैं तो टाउ टू एफ गुना डी टू हो जाएगा, ठीक है। अगर टाउ टू यहाँ पर लग रहा है तो टाउ टू बराबर एफ गुना डी टू, क्योंकि डी टू, डी टू कहते हैं, डी डैश होगा, ठीक है दोस्तों, डी टू डी डैश होगा यहाँ पर, दूरी दोनों को डी डैश है तो डी डैश हो जाएगा यहाँ। अब आगे कह रहा है एक ही बल के लिए लांबिक दूरी, एक ही बल के लिए यदि लांबिक दूरी बढ़ जाने पर बल आघूर्ण का मान बदल जाता है, ठीक है। अब क्या कह रहा है दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि ये टाउ वन है, यानी ये जो है सो पी बिंदु पर बल आघूर्ण है, और टाउ टू जो है सो क्यू बिंदु पर बल आघूर्ण है, ये क्यू बिंदु पर है और ये पी बिंदु पर है। तो कौन सा ज्यादा होगा दोनों में, दोनों के लिए, दोनों के लिए बल तो बराबर मात्रा में लगाए हैं, दोनों के बीच की दूरी जिसमें ज्यादा होगी उस पर बल आघूर्ण ज्यादा होगा। यानी अगर डी ज्यादा होगी तो ये ज्यादा होगा और डी डैश ज्यादा होगी तो ये ज्यादा होगा। तो यहाँ पर क्या लग रहा है, कौन सा ज्यादा है, डी ज्यादा है कि डी डैश ज्यादा है, तो डी डैश ज्यादा है। तो डी डैश की दूरी ज्यादा है तो आपको ये टाउ टू ज़्यादा होगा, यानी क्यू बिंदु पर बल आघूर्ण ज़्यादा लगेगा। तो यही कह रहा है कि यदि लांबिक दूरी लांबिक दूरी बढ़ जाने पर बल आघूर्ण का मान बदल जाता है, अर्थात घूमने की प्रवृत्ति बदल जाती है। बल आघूर्ण जो है वो घूमने की प्रवृत्ति है, तो घूमने की प्रवृत्ति भी बदल जाएगी, यानी घूमने की प्रवृत्ति बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, आगे कह रहा है समान बल के लिए कब्जे से जितना अधिक दूरी पर बल लगाएंगे बल आघूर्ण उतना ही ज्यादा होगा। ठीक है, अर्थात घूमने की प्रवृत्ति उतनी ही अधिक होगी। यही कारण है, यही कारण है कि घर के दरवाजे में हत्था जो है सो कब्जा से दूर लगाया जाता है। अब दोस्तों इसको मैं अच्छे से फिर समझा देता हूं। जैसे ये घर का दरवाजा है, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, ये घर का दरवाजा है, ठीक है, यहाँ पर ये कब्जा दो लगा हुआ है, जो कि इधर इधर क्या है, दीवार है, तो दीवार के परितः घूमता है, इस कब्जे के परितः घूमता है, तो इसको अक्ष मान लेते हैं। तो इसी अक्ष के परितः दरवाजा घूमता है ना इधर उधर, ठीक है, कभी इधर जाता है कभी इधर आता है, खुलता है बंद होता है। तो दोस्तों कब्जा हम लोग हम लोग जो हैंडल लगाते हैं, जो दरवाजे का हत्था जो हैंडल लगाते हैं वो कहाँ लगाते हैं, यहाँ पे लगाते हैं। हैंडल हम लोग यहाँ पे क्यों नहीं लगाते हैं, यहाँ नजदीक में क्यों नहीं लगाते हैं, दूर क्यों लगाते हैं? तो इसका यही कारण है दोस्तों कि हम लोग को अगर दरवाजा खोलना हो तो हत्थे हत्थे से खोलते हैं, ठीक है, हत्थे से खोलते हैं, जितना हत्था दूर रहेगा उतना हमको बल आघूर्ण ज्यादा लगेगा, क्योंकि बल आघूर्ण का वैल्यू होता है फोर्स गुना डिस्प्लेसमेंट, यानी फोर्स गुना अक्ष और फोर्स के बीच की दूरी। तो जितना दूरी ज्यादा होगा उतना हमको टाउ का वैल्यू ज्यादा आएगा, यानी बल आघूर्ण उतना ज्यादा होगा, तो उतना आसानी से हम लोग दरवाजा को खोल सकते हैं। इसलिए दोस्तों अगर आपको दरवाजा खोलना है होता है तो दरवाजा के हत्था को पकड़ के खोलते हैं और हत्था को लगाते हैं दरवाजा से, अक्ष से दूर लगाते हैं, कब्जे से दूर लगाते हैं। अगर कब्जा के नजदीक लगाएंगे तो दूरी क्या से कम हो जाएगा, और दूरी कम जैसे ही होगा तो हमको बल आघूर्ण का वैल्यू कम आएगा, और जैसे ही बल आघूर्ण का वैल्यू कम आएगा तो ये जो अक्ष के परितः घूमने की प्रवृत्ति है वो भी कम हो जाएगी, जिससे हमको फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ेगा और बल आघूर्ण बहुत ही कम हो जाएगा, जिससे दरवाज़ा खुलने और बंद होने में बहुत परेशानी होगी। इसलिए क्या करते हैं, कब्जे से दूर हम लोग हत्था को लगाते हैं। समझ में आ गया क्यों लगाते हैं, क्योंकि बल आघूर्ण का मान हमको ज़्यादा प्राप्त हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, और एक बार रिवाइज कर देता हूं कि बल आघूर्ण बल आघूर्ण जो टाउ जो होता है एफ और डी होता है, तो इसका एसआई मात्रक क्या होगा, इसका एसआई मात्रक होगा, बल का होता है न्यूटन और दूरी का होता है मीटर, तो टाउ का एसआई मात्रक हो जाएगा न्यूटन मीटर। और अगर यह सदिश है अदिश है ये पूछे तो बल सदिश है, इसलिए टाउ भी क्या हो जाएगा, सदिश हो जाएगा, यानी बल आघूर्ण भी सदिश हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, आप लोग हमारे फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मैथ्स वर्ल्ड के नाम से फेसबुक ग्रुप है मेरा, जिसमें आप लोग कि जिसमें आप लोग के लिए डेली फुल लेंथ टेस्ट का लिंक डाला जाता है, जहां से आप लोग डेली फुल लेंथ टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग फेसबुक ग्रुप से जरूर जुड़िए, आपको डिस्क्रिप्शन में फेसबुक ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, वहां से आप लोग जुड़ सकते हैं। और दोस्तों, आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको नीरज नीरज एनसी लिखना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और जहां पर आपको डेली मैथ्स और रीजनिंग का चैप्टर वाइज प्रैक्टिस क्वेश्चन डाला जाता है, जहां से आपका प्रैक्टिस होता रहेगा। ठीक है दोस्तों, और आप क्वेश्चन से अवगत होते रहेंगे। ठीक है, और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से पर्सनली जुड़ सकते हैं। ठीक है, जहां पर आपको daily test plus answer key with questions plus rank wise result आपका प्रकाशित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ठीक है दोस्तों, तो आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हम लोग कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं जहां पर बल आघूर्ण का उपयोग होता है। ठीक है, एक नंबर एग्जाम्पल में कह रहा है घरों में गेहूं पीसने का जांता क्वेर्न। ठीक है दोस्तों, गेहूं पीसने का जांता, आप लोग जो गांव में रहते हैं तो आपको पता होगा कि जांता कैसा होता है। जांता में क्या होता है कि एक चक्की होता है, ठीक है, और चक्की में क्या होता है कि एक हत्था लगा रहता है। ठीक है, एक हत्था जैसा ऐसे लगा रहता है, इसको पकड़ के हम लोग क्या करते हैं, इसको घुमाते हैं, और नीचे एक और चक्की होता है और जिस पर ये घूमता रहता है। ठीक है, तो दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि ये इस अक्ष के परितः अगर ये घूम रहा है तो इस अक्ष से हम लोग दूर हत्था लगाते हैं, यहाँ पे हत्था लगाते हैं। क्यों दूर लगाते हैं? क्योंकि जितनी दूरी ज़्यादा होगी अक्ष से उतना ही हमको फोर्स कम लगाना पड़ेगा इसको घुमाने के लिए, इसलिए इसको हम लोग दूर लगाते हैं। फोर्स कम क्यों लगाना पड़ेगा घुमाने के लिए? क्योंकि बल आघूर्ण ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो कह रहा है गेहूं पीसने का जांता का हत्था कील से दूर लगाया जाता है ताकि जांता घुमाने के लिए कम जोर लगाना पड़े। ठीक है, ये भी एक बल आघूर्ण का उदाहरण है। दो नंबर पे है कुम्हार के चाक में चाक में घुमाने के लिए लकड़ी फंसाने का गड्ढा जो होता है चाक की परिधि के पास लगाया जाता है। अब दोस्तों आप लोगों ने चाक देखा है, चाक जिस पर बर्तन बनाते हैं मिट्टी का, तो उसमें क्या होता है इस अगर इस अक्ष के परितः ये घूम रहा है चाक, तो हम लोग क्या करते हैं, ये है चाक की परिधि, ये परिधि होता है साइड वाला एरिया, तो ये जो चाक की परिधि है यहाँ पर हम लोग गड्ढा करते हैं, इसमें लकड़ी फंसा करके इसको घुमाते हैं। तो ये परिधि के पास क्यों करते हैं गड्ढा? क्योंकि इसका जो दूरी है दोनों के बीच का अक्ष और जहां पर बल लगा रहे हैं दोनों के बीच का दूरी जो है सो अधिक हो, जिससे बल आघूर्ण ज्यादा लगे और हमको कम फोर्स में ही ये घूम जाए। इसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर, पर अक्ष के परिधि के नजदीक हम लोग गड्ढा करते हैं। ठीक है, तो ये भी एक बल आघूर्ण का एग्जाम्पल है। और तीन नंबर एग्जाम्पल पे हो गया पानी निकालने वाला हैंड पंप का हत्था लंबा होता है। ठीक है दोस्तों, जैसे आपने हैंड पंप अगर देखा है तो अगर हैंड पंप अगर दोस्तों आप लोगों ने चलाया है तो यहाँ से पानी गिरता है इधर नीचे, तो ये हैंड पंप का जो हत्था होता है, हत्था ये बहुत लंबा डालते हैं। ठीक है, अगर छोटा सा हत्था रहेगा, अगर इस इस अक्ष के परितः हत्था ऊपर और नीचे घूमता है तो अगर हत्था नजदीक रहेगा, हत्था छोटा रहेगा तो क्या होगा, बल आघूर्ण कम लगेगा, क्योंकि दूरी कम हो रहा है अक्ष से, और हत्था बड़ा है तो दूरी क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, तो बल आघूर्ण ज्यादा होगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, ट्यूबवेल को यानी हैंडपंप को चलाने में कम ताकत लगाना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए हत्था हम लोग ज्यादा लंबा करके रखते हैं। तो दोस्तों एक बार फिर रिकॉल कर लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने क्या सीखा कि बल आघूर्ण जो है, moment of Force जो है, बल गुना लांबिक दूरी, ठीक है। जैसे जैसे कोई अक्ष है, ये यहाँ पर कोई बल लगा रहे हैं, तो इस अक्ष के बीच की लांबिक दूरी जो है, अगर इस अक्ष के परितः यह वस्तु घूम रहा है बल लगाने पर, तो बल बलों के बल गुना अक्ष और बल के बीच की लांबिक दूरी है, दोनों गुणनफल को क्या कहते हैं, बल आघूर्ण कहते हैं। या, और इसका एसआई मात्रक जो होता है न्यूटन मीटर होता है, क्योंकि बल का मात्रक न्यूटन होता है और दूरी का मात्रक मीटर होता है, इसलिए एसआई मात्रक न्यूटन मीटर होता है। और बल जो है सदिश राशि है, इसलिए बल आघूर्ण भी क्या होता है, सदिश राशि है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग देखेंगे बल युग्म यानी कपल, ठीक है। बल युग्म होता है कि दो बलों का युग्म को क्या बोलते हैं, बल युग्म बोलते हैं, दो बलों के जोड़ा को, ठीक है, यानी कपल, दो बलों के कपल को क्या बोलते हैं, बल युग्म। किसी वस्तु पर दो बराबर किंतु विपरीत दिशाओं में कार्य करने वाले समांतर बलों को क्या कहते हैं, बल युग्म कहते हैं, ठीक है। जैसे किस कोई वस्तु है, मान लेते हैं कोई वस्तु है, ये ये कोई वस्तु है, ठीक है, इस पर एक बल कार्य कर रहा है ऊपर की तरफ और एक बल कार्य कर रहा है नीचे की तरफ, यानी दोनों का डायरेक्शन जो है, दिशा जो है विपरीत है, डायरेक्शन अपोजिट है, ठीक है। और दोनों का जो परिमाण है, यानी जितना बल इधर लग रहा है उतना ही बल क्या लग रहा है, इधर लग रहा है। दो किसी वस्तु पर दो बराबर क्या कर रहा है, दो बराबर किंतु विपरीत दिशाओं में कार्य करने वाले समानांतर बल, समानांतर है, ठीक है, जो डायरेक्शन इसका इधर है उधर अपोजिट में क्या है, इसका डायरेक्शन इधर है, दोनों समानांतर है, बलों को बल युग्म कहते हैं। बल युग्म बराबर होता है बल गुना बल युग्म भुजा, ठीक है दोस्तों, बल युग्म बराबर होता है बल गुना बल युग्म भुजा, यानी कपल बराबर होता है फोर्स गुना कपल आर्म, ठीक है। जैसे यहाँ पर बल युग्म निकालना हो तो बल युग्म बराबर होता है बल गुना दोनों बलों के बीच की दूरी, ठीक है, तो दूरी लिख देते हैं, ठीक है दोस्तों, समझने के लिए बहुत ही आसान है। और इसका जो मात्रक पूछेगा तो ऐसा ही मात्रक, तो ये होता है न्यूटन, ये होगा मीटर, तो इसका भी ऐसा मात्रक क्या होता है, न्यूटन मीटर।
ठीक है, और ये सदिश है कि अदिश है पूछे तो ये भी क्या हो जाएगा, सदिश राशि हो जाएगा, क्योंकि बल है सदिश राशि। ठीक है, तो समझ में आया, किसी वस्तु पर दो बराबर किंतु विपरीत दिशाओं में कार्य करने वाले समानांतर बलों को बल युग्म कहते हैं। तो अगर कोई वस्तु, ये एल कोई वस्तु है, ठीक है, एक बल इधर लग रहा है, दूसरा बल अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, दोनों बल का मात्रा जो होगा वो समान होगा। तो ऐसे जो ऐसा जो हमको सिस्टम प्राप्त हुआ इसे को क्या बोलते हैं, बल युग्म। और दोनों बलों के बीच की दूरी कितनी है, एल है। ठीक है, तो यहाँ पर बल युग्म बराबर हो जाएगा बल गुणन दोनों बलों के बीच की दूरी। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं क्या है। अब देखते हैं बल युग्म का कुछ उदाहरण दे रखा है यहाँ पे, तो हम लोग उदाहरण देख करके समझते हैं कि बल युग्म क्या है। तो पानी का नल खोलना, पानी का नल खोलने में हम लोग बल युग्म का यूज करते हैं। ठीक है, जैसे अगर पानी का ये नल है, ये अगर नल है पानी का, दोनों तरफ एक एक आर्म है, ठीक है, ये आ, नल है जिस यहाँ पर पानी निकलता है। तो क्या करते हैं दोस्तों, इसमें क्या करते हैं कि एक फोर्स इधर लगता है और एक फोर्स इधर से इधर लगता है, तभी तो ये नल घूम पाता है। ठीक है, तो ये नल घुमाने के लिए क्या करते हैं, एक फोर्स, दोनों फोर्स जो लग रहा है दोनों का मात्रा समान रहता है और अपोजिट डायरेक्शन में रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग बल युग्म का उपयोग करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल में कह रहा है कि पान, पेन तथा दवात का ढक्कन खोलना। ठीक है, जैसे कोई पेन है, इसमें क्या है कि ये ढक्कन लगा हुआ है, ठीक है, ये ढक्कन पेन में लगा हुआ है। तो ढक्कन को खोलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, ढक्कन को खोलने के लिए हम लोग एक फोर्स इधर से लगाते हैं, एक फोर्स इधर से लगाते हैं, तभी तो ढक्कन खुलता है। आप, आप पेन का ढक्कन खोल करके देख सकते हैं, जो पेन का ढक्कन खोलने में हम लोग क्या करते हैं, राउंड फोर्स लगाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यह भी क्या है, बलयुग्म का एक उदाहरण है। गाड़ी का स्टीयरिंग, स्टीयरिंग व्हील घुमाना, ठीक है, जैसे कोई गाड़ी है और इसमें स्टीयरिंग लगा हुआ है तो आप लोग इसको घुमाते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर फोर्स इधर लगता है, यहाँ पर फोर्स इधर लगता है, दोनों अपोजिट फोर्स लग रहा है और दोनों का फोर्स समान होता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं, बल युग्म का उपयोग करते हैं। चाबी वाली घड़ी को चाबी देना, इसमें बल युग्म यूज होता है। और ताला को चाबी से खोलना, ताला को जैसे ये ताला अगर लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये अगर ताला है तो इसमें चाबी जैसे डाल करके हम लोग घुमाते हैं तो चाबी को, तो चाबी में एक फोर्स इधर लगता है, एक फोर्स इधर लगता है घुमाने के लिए। ठीक है, तो इसमें भी बल युग्म का उपयोग होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको आज बल आघूर्ण और बल युग्म अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। एक बार फिर से मैं सभी को रिकॉल कर देता हूं, ठीक है।
अब दोस्तों जितना हम लोगों ने पढ़ा है सबका एक बार रिकॉल करते हैं, ठीक है। हम लोगों ने पढ़ा बल आघूर्ण। तो दोस्तों बल आघूर्ण किसी भी वस्तु पर फोर्स लगाने पर, किसी भी वस्तु पर फोर्स लगाने पर वह वस्तु किसी एक अक्ष के परितः घुमाने की प्रवृत्ति जो होती है उसको क्या कहते हैं, बल आघूर्ण कहते हैं। इसको कि इंग्लिश में moment of Force या torque बोलते हैं, जिसका जो सिंबल होता है वो होता है टाउ। इसको क्या बोलते हैं, टाउ, जो कि टी जैसा होता है, नीचे ऐसे इसको घुमा देते हैं, इसको बोलते हैं टाउ। टाउ यानी बल आघूर्ण। तो बल आघूर्ण बराबर होता है फोर्स गुना फोर्स आर्म, ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है, दरवाजा, ठीक है। दरवाजा में जहां पर कब्जा लगा होता है उसको हम लोग अक्ष बोलते हैं। ये कब्जा लगा हुआ है और ये कब्जा वाला लाइन जहां पर दीवार से जुड़ा हुआ है दरवाजा, उसको क्या बोलते हैं, अक्ष, क्योंकि उसी के परितः दरवाजा क्या होता है, घूमता रहता है, ठीक है। तो, तो हम लोग कब्जा में हत्था लगाते हैं, जो कि कब्जा से बहुत दूर लगाते हैं। दरवाजा में हत्था लगाते हैं, कब्जा से बहुत दूर लगाते हैं। क्यों लगाते हैं बहुत दूर? क्योंकि हमको ज़्यादा बल आघूर्ण प्राप्त हो, जिससे खोलने में क्या हो, बहुत ही कम ताकत लगाना पड़े, ठीक है दोस्तों। क्योंकि बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुना बल और अक्ष के बीच की दूरी यानी फोर्स आर्म, ठीक है। तो जितना दूरी रहेगा ज़्यादा उतना हमको बल कम लगाना पड़ेगा, और कम बल लगाने पर ही हमको बल आघूर्ण उतना प्राप्त हो जाएगा जितना दरवाजा आसानी से खुल जाता है, ठीक है। और यह एक सदिश राशि है। सदिश राशि क्यों है? क्योंकि बल सदिश है, ठीक है। और इसका ऐसा मात्रक होगा न्यूटन मीटर, क्योंकि बल का न्यूटन, दूरी का मीटर, इसलिए इसका ऐसा मात्रक न्यूटन मीटर। और दूसरा था दोस्तों बल युग्म। बल युग्म क्या था कि अगर किसी वस्तु पर दो अपोजिट फोर्स, दो बराबर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है तो उसका बल युग्म जो होगा वो होगा बल और बल और दोनों के बलों के बीच की दूरी का गुणनफल, ठीक है। इसका भी मात्रक न्यूटन मीटर होता है, यह भी सदिश राशि है। और इसका एग्जाम्पल मैंने बताया आपको, ठीक है दोस्तों। और इसका सबसे बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल होता है सरल मशीन, ठीक है दोस्तों, सरल मशीन, जो कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे सरल मशीन के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छे से हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो से थोड़ा सा भी लाभ मिला है तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।